आ की मात्रा। पता है बच्चों, आ की मात्रा व्यंजन के पीछे खड़ी रेखा बनाकर लगाई जाती है। क जमा आ की मात्रा बराबर का। ब जमा आ की मात्रा बराबर ब। ट जमा आ की मात्रा बराबर टा। च जमा आ की मात्रा बराबर चा।
हेलो बच्चों, मैं कहानीकार कछुआ हूँ। क्या आपको कहानियाँ सुनना पसंद है?
हाँ।
बहुत बढ़िया। आज मैं आपको एक कहानी सुनाऊँगा। कहानी का नाम है दयावान राजा। एक राजा था, वह बहुत धनवान था। वह भगवान की पूजा करता था और माला भी चढ़ाता था। इसके बाद वह गरीबों में चादर और चावल बांटता था। उसके दरबार में तबला और बाजा बजता था। उसके महल में अनार, टमाटर व गाजर का बाग था। एक दिन काला बादल आकाश में छाया। बादल गरज कर बरसा। तभी छाता लेकर एक बालक आया। वह राजा के लिए आम और बादाम लाया। राजा ने उसको ताजा पकवान खिलवाया और आदर से वापस भेजा। आपको कहानी सुनकर मज़ा आया ना? बाय। अब हम एक नई कहानी के साथ फिर मिलेंगे।
बाय कहानीकार कछुआ। बच्चों, हमें सदा दूसरों का आदर करना चाहिए।